नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। शीट शेयरिंग को लेकर NDA में घमासान मचा है। जी हां, बीजेपी तिनका तिनका जोड़ने में जुटी है और घमासान का असली वजह यही है। कहा जा रहा है कि अब बीजेपी ने मुकेश सहनी को भी, वीआईपी पार्टी के मुकेश सहनी को भी मना लिया है और मुजफ्फरपुर सीट उनके लिए ओके कर दिया है। चिराग पासवान और upendra kushwaha पहले से ही मुंह फुलाए हुए हैं। अब अगर मुकेश सहनी की NDA में एंट्री होती है तो कहा जा रहा है कि ये घमासान खास करके जो दो बड़े दल हैं बीजेपी और जेडीयू के बीच और बढ़ जाएगी। इसी मसले पर हम बात करते हैं वरिष्ठ पत्रकार संतोष कुमार जी से और समझते हैं कि आखिर NDA या यूं कहें कि NDA का नेतृत्व कर रही बीजेपी तिनका-तिनका जोड़ने में क्यों जुटी है। क्या सचमुच मुकेश सहनी बीजेपी में जाने वाले हैं और क्या सब कुछ NDA के अंदर ठीक-ठाक है? संतोष जी, एक साथ तीन सवाल है मेरे।
देखिए, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते हैं कि अब की बार 400 पार, और स्थिति उनकी इतनी ख़राब हो गई है कि छोटे-छोटे दलों सबके पांव पकड़ रहे हैं कि मेरे साथ आ जाइए, मेरे साथ आ जाइए। अकेले उनकी हैसियत नहीं है सीट जीतने की। तो आप देख रहे होंगे, पहले चिराग पासवान को उन्होंने मनाया जो नाराज़ थे, उसके बाद upendra kushwaha को अपने पाले में किया, upendra kushwaha के बाद हो गया तो फिर उन्होंने nitish kumar को इंडिया गठबंधन से अलग किया, हाथ पांव जोड़ करके कि मेरे साथ आ जाइए। अभी इधर का मामला सुलझा नहीं है कि फिर अब मुकेश सहनी के हाथ पांव जोड़ रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी की स्थिति बहुत ख़राब है और वो चाहती है कि सभी को वोट बैंक मिला करके किसी एन के एन प्रकार सत्ता में बने रहना। तो चूँकि 10 साल होने को है, भारतीय जनता पार्टी ने 10 साल में क्या किया? लोगों को आपस में लड़ाने का, हिंदू मुस्लिम, मंदिर मस्जिद और डेवलपमेंट का क्या किया उन्होंने? क्या शिक्षा के बारे में कुछ किया? क्या रोजगार के बारे में कुछ किया? क्या भ्रष्टाचार मुक्त भारत बना? जितने भ्रष्टाचारी थे वो भाजपा में चले गए, जो भी भ्रष्टाचारी होता है उसको मिला लेते हैं। तो क्या यही भ्रष्टाचार मुक्त भारत है कि भाजपा में शामिल हो जाओ, भ्रष्टाचार मुक्त भारत बनाओ? क्या प्रति वर्ष 2 करोड़ रोजगार दिया उन्होंने? 2 करोड़ नौकरी दी 10 साल में? मुझे लगता है कि 10 साल में न दो, टोटल 2 करोड़ नौकरी नहीं मिली होगी, प्रति वर्ष का दावा करते थे। तो महंगाई चरम पर है, सिलेंडर का दाम 3 गुना बढ़ गया, गैस सिलेंडर का, पेट्रोल का 100 के पार पर चला गया है।
तो स्थिति उनकी बहुत भयावह है भारतीय जनता पार्टी की। मुझे लगता है कि वो सबको नाराज़गी दूर करने के लिए सभी का वोट बैंक, जैसे nitish kumar का वोट बैंक को मिला लेंगे, चिराग पासवान का वोट बैंक मिलाना चाहते हैं, upendra kushwaha का वोट बैंक और मुकेश सहनी का, सबको मिला करके वो कुनबा कुनबा जोड़ करके वो घर बनाना चाहते हैं। एक गाना नहीं था है, अच्छा जी मैं हारी पिया मान जाओ ना, तो एक मुके, मुकेश सहनी की पार्टी उन्होंने तोड़ दी थी, तब उनको उनके पास गाना गाना है, अच्छा जी मैं हारी पिया मान जाओ ना। तो अब किस किस को पिया बनाएंगी भारतीय जनता पार्टी? मुकेश सहनी को कि चिराग पासवान को कि nitish kumar को कि upendra kushwaha को? नीतीश जी सोलह सीट पर अड़े हुए हैं कि भाई सोलह सीट से नीचे हमारा सोलह सांसद है, हम समझौता नहीं करेंगे सोलह सीट से नीचे। तो चिराग पासवान के छः सांसद उनके पार्टी के थे, वो कहते हैं छः से नीचे नहीं लड़ेंगे। upendra kushwaha तीन सीट पर लड़े थे तो तीन सांसद उनके थे, तो वो कहते हैं तीन पर लड़ेंगे। मुकेश सहनी चलिए एक पर मान जाएंगे। तो क्या छः पशुपति पारस के पांच सांसद हैं, तो क्या उनको लड़ाएंगे? तो किसको किसको, एक को मनाऊं तो दूजा रूठ जाता है। और एक गाना है कि रूठने मनाने में ना बीती जिंदगानियाँ, एक तेरी मेहरबानियाँ। तो ये है भारतीय जनता पार्टी, मतलब एन केन प्रकारेण कूटनीति राजनीति, मतलब एन केन प्रकारेण सत्ता में बने रहना चाहती है। तो इसलिए अब मुकेश सहनी पर डोरे डाल रहे हैं, मुकेश सहनी भी आ जाएंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि भारतीय जनता पार्टी में सीटों का तालमेल हो पाएगा, क्योंकि चिराग पासवान रूठे हुए हैं, upendra kushwaha रूठे हुए हैं, प्रधानमंत्री आए, अमित शाह आए, वित्त मंत्री आए, किसी की सभा में न चिराग पासवान गए न upendra kushwaha गए। तो ये नाराज़गी साफ झलक रही है। और अगर ऐसा हुआ तो चिराग पासवान निश्चित तौर पर अभी डर डर के मारे भाजपा के साथ हैं कि कहीं उनके घर भी सीबीआई ईडी ना भेज दे, इसलिए चिराग पासवान डर से उनके साथ है। लेकिन जैसे ही चुनाव का घोषणा होगा, देखिएगा चिराग पासवान इंडिया गठबंधन में आ जाएंगे। हो सकता है upendra kushwaha भी इंडिया गठबंधन में आ जाए, और हो सकता है कि मुकेश सहनी भी आ जाएं। और लास्ट में आश्चर्य नहीं कीजिएगा कहीं कि nitish kumar भी पलटी मार दें, nitish kumar भी अगर ये लोग रहें तो nitish kumar फिर वापस आ जाएं। तो स्थिति ये हो गई है कि सब डर के मारे, भय बिन होई न प्रीत, तो वो डर से भाजपा से लगे हुए हैं कि सीबीआई या ईडी का डर दिखा करके। मुकेश सहनी की भी वही स्थिति है। अब चलिए देखिए, अब तो मुझे लगता है कि पाँच दिन में चुनाव की घोषणा हो जाएगी, पंद्रह सोलह तक चुनाव की घोषणा हो जाएगी, उसके बाद ये प्रक्रिया और तेज होगी। लेकिन आप जान लीजिए सीटों का तालमेल बहुत मुश्किल है, आग लगी हुई है NDA में भीतर ही भीतर। nitish kumar अलग नाराज़ हैं, सोलह से कम पर नहीं मान रहे हैं। चिराग पासवान अलग नाराज़ हैं, चिराग पासवान और upendra kushwaha की तो नाराज़गी खुलेआम दिख रही है।
तो ये बहुत ही भयावह है और ऐसा ना हो कि ज़्यादा जोगी मठ उजाड़ वाली कहावत भाजपा के साथ हो जाए और जो सोचे थे कि nitish kumar को मिला करके 40 में 40 सीट जीत लेंगे और कहीं अगर chirag paswan इधर चले आए तो पता चला कि दो अंक में आना भाजपा के लिए बिहार में मुश्किल हो जाएगा।
लेकिन संतोष जी, जैसा कि आपने कहा कि ये तिनके तिनके जोड़ करके किसी न एन केन प्राकृत जो है ये सत्ता में बने रहने की कोशिश कर रहे हैं और सब पे डोरे डाल के अपने साथ कर रहे हैं। मुकेश सहनी को आज बुलाया गया है दिल्ली और मुकेश सहनी आज जैसी कि खबर है कि वो दिल्ली के लिए रवाना हो गए हैं। ऐसे में pmmodi और अमित शाह मेरे पिया घर आयो वाले गाने पे डांस कर रहे होंगे। <laughs>
देखिए, निश्चित तौर देखिए मुकेश सहनी की भाजपा से नाराज़गी है। मुकेश सहनी के चार विधायकों को तोड़कर भाजपा अपने पाड़े में मिला ली थी, तो उनकी नाराज़गी है। लेकिन लोकसभा चुनाव में सीट का सबको सत्ता का लालच होता है और सीबीआई ईडी का डर, चूँकि मुकेश सहनी बहुत नी, नीचे से ऊपर उठे हैं और इनकम टैक्स और ईडी का मामला लेकर के उन पर भी दबाव है, तो इस दबाव को लेकर के वो जा रहे हैं भाजपा के साथ दबाव में, डर से, क्योंकि वो देख रहे हैं कि chirag paswan बाहर जा रहे हैं, upendra kushwaha बाहर जा रहे हैं, तो उनको chirag paswan की भरपाई के लिए वो भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि मुकेश सहनी को ले ले। और कुछ मामला नहीं है, क्योंकि chirag paswan अगर जाएंगे तो सबको भाजपा उजरा कर रखना चाहती है। अगर चुनाव घोषणा हो जाती है और अगर नहीं जाते हैं chirag paswan तो मुकेश सहनी को फिर बाहर का रास्ता दिखा देगी, नहीं देगी सीट। upendra kushwaha को बाहर का रास्ता देगी। मेन है nitish kumar. nitish kumar जो चाहेंगे अभी NDA में वही होगा। भारतीय जनता पार्टी के पल्ले कुछ नहीं है। nitish kumar 16 सीट है तो 16 सीट से नीचे nitish kumar नहीं समझौता कर सकते हैं। अगर 16 सीट से नीचे आएगी तो फिर बाहर का रास्ता देख लेंगे, वो अकेले चुनाव लड़ना पसंद करेंगे या इंडिया गठबंधन में फिर वापस चले जाएंगे। ये स्थिति है। तो भाजपा पेशो पेश में है। भाजपा हमेशा अपना अंक गणित जोड़ दो जोड़ दो चार का की गणित अपना रही है, तो वो सबको जोड़ रही है कि एक अगर उठे तो दूसरा आ जाए। तो ये रणनीति के तहत चल रही है। भाजपा की यही रणनीति है और इसी रणनीति के तहत वो मुकेश सहनी पर डोरे डाल रही है। आप देखिएगा कि आने वाला वाले समय में वो और भी छोटे-छोटे दलों पर डोरे डाले। आप देखिए ना, उत्तर प्रदेश में जयंत चौधरी को मिला रही है, मायावती पर भी वो डोरे डाल सकती है, क्योंकि वो जान रही है कि सत्ता में आना उसके लिए टेढ़ी खीर है, बहुत मुश्किल है, क्योंकि उसने काम कुछ नहीं किया, बतौलेबाजी के अलावा नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह ने कुछ नहीं किया, केवल बात बनाने का काम किया है, लोगों को आपस में लड़ाने का काम किया है।
जी जी जी।
दंगा मतलब हिंदू मुस्लिम, मंदिर, अरे मंदिर में घंटी, मंदिर मंदिर को निर्माण, अरे प्रधानमंत्री कहीं मंदिर में घंटी डोलाता है, प्रधानमंत्री समुद्र के नीचे जाकर पूजा करता है, ये नाटक नाटक करते रहे हैं।
लोगों का ध्यान भटकाने के लिए कि लोग शिक्षा की बात ना करें, रोजगार की बात ना करें, नौकरी की बात ना करें, भूख की बात मत करें, महंगाई की बात ना करें, भ्रष्टाचार की बात ना करें, इसलिए नरेंद्र मोदी और अमित शाह लोगों को धर्म, हिंदू, मुस्लिम इसी नाम मामले में उलझा कर रखे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल संतोष जी, जिस तरह से pmmodi आजकल टीवी पे, इंटरनेट पे हर जगह मोदी की गारंटी बांट रहे हैं, ऐसे में अगर ये छोटे दल जो खुद को अपने जाति के हितैषी कहते हैं और कहते हैं कि हम आपके हक और हुकूक के असली रहनुमा हैं, ऐसे में अगर ये लोग pmmodi की गारंटी लेने जाते हैं तो निश्चित तौर पर जनता भी सब कुछ देख रही है। और जिस तरह से आपने कहा कि लोगों में बहुत ही नाराज़गी है बीजेपी को लेकर के, तो जनता इन्हें भी सबक सिखाएगी।
निश्चित तौर पर जनता में बहुत नाराजगी है। पेट की भूख से बढ़कर कुछ नहीं है, रोजगार से बढ़कर कुछ नहीं है। मंदिर मस्जिद से पेट, पेट नहीं भरता है, मंदिर मस्जिद से रोजगार नहीं मिलता है, परिवार नहीं चलता है। मंदिर मस्जिद के नाम पर केवल वोट ले सकते हैं, पेट नहीं भर सकते हैं। तो लोगों की नाराजगी चरम पर है, महंगाई चरम पे है, भ्रष्टाचार चरम पे है। आप बता दीजिए ना भाई, पिछले दस वर्षों में एक भी आदमी सत्ताधारी दल का किसी पे मुकदमा हुआ क्या? कोई जेल गया क्या? उल्टा जिस पर भी मुकदमा हुआ जेल गया, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लिया तो क्लीन चिट हो गया। आप याद कीजिए मनमोहन सिंह के सरकार में जिस पे जिस पर भी भ्रष्टाचार का मामला हुआ, सरकार में रहते हुए उनके मंत्री को जेल जाना पड़ा, उनके सांसद को जेल जाना पड़ा। तो भ्रष्टाचार
बिल्कुल, डी डी राजा और कनिमोझी खास करके इसके उदाहरण है।
तो भ्रष्टाचार मुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त सरकार तो वो थी, मनमोहन सिंह की सरकार थी कि ये ढकोसलेबाज सरकार थी। नरेंद्र मोदी जी की सरकार में बताइए ना भाई, कोई एक आदमी गया है क्या जेल में? जो भी भ्रष्टाचारी हो भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन कर लिया है। बोला जाता है कि भाई वॉशिंग मशीन है, भारतीय वॉशिंग मशीन में धुल गए, पाक साफ हो गए। आप बता दीजिए जितने भ्रष्टाचारी हो उनको भारतीय जनता पार्टी ने भगाने का काम किया है, चाहे नीरव, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, माल्या, जितने करो-, लाखों करोड़ का, लाखों करोड़ का ऋण माफ कर दिया लोगों को, बड़े बड़े उद्योगपतियों को, और गरीबों पर अत्याचार। देखिए कितना दिन ढोंग चलेगा, कितना दिन जुमलेबाजी कीजिएगा। जुमलेबाजी का समय खत्म हुआ, अब नहीं चलने वाला है। जनता समझ गई है, चाहे आप nitish kumar को मिला लीजिए, चाहे सहनी को मिला लीजिए, चाहे chirag paswan को मिला लीजिए, लेकिन नौकरी चिराग tejashwi yadav ने जो रोजगार और नौकरी की गारंटी दी है, उसके आगे मोदी की गारंटी फेल है। तभी तो वो सबको मनाते चल रहे हैं। चिराग ने आज nitish kumar का देखे होंगे पूरा पटना में पोस्टर साट रहे हैं कि नौकरी का मतलब nitish kumar.
तो उनको ये बताने की नौबत आ रही है, जो बीस साल से मुख्यमंत्री उनको बताने की जरूरत पड़ेगी क्या? तेजस्वी तो सत्रह महीने की सरकार रही, सत्रह महीने में देखिए आज बच्चा बच्चा सर कोई बोल रहा है नौकरी मतलब तेजस्वी कुमार।
हाँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। अभी रास्ते में आ रहा था जब मैं विधानसभा के लिए तो आ, कुछ दो तीन शिक्षक थे और पोस्टर जो साटा जा रहा था उसे देख रहे थे और बोल रहे थे वो कि नौकरी मतलब nitish kumar, ये तो हम लोग आने वाले चुनाव में बताएंगे। संतोष जी, आ, मेरा सवाल आपसे आखिरी सवाल ये है कि जिस तरह से आप कह रहे हैं कि एन केन प्राकेन जो है बीजेपी सभी दलों को डरा धमका करके अपने साथ लाना चाहती है और एक बड़ा परिवार का निर्माण करना चाहती है, उनका वोट हड़प करके ही लेना चाहती है, लेकिन लेना चाहती है, तो ऐसे में आपको लगता है कि NDA में सीटों का जिस तरह से तमाम जो बाहर बैठे नेता हैं, दल है, राजनीतिक छोटे-छोटे दल हैं, उसको बीजेपी अपने साथ जोड़ रही है, तो सीटों का कोई फार्मूला बन पाएगा? आप कह रहे हैं साथ में ये भी कि ना तो बीजेपी अपने सीटों को कुर्बान करेगी और ना ही जेडीयू करेगी, ऐसे में क्या होगा?
आप एक बात बताइए, चालीस रोटी है, खाने वाले अस्सी लोग हैं, तो मारपीट तो होना ही है, झगड़ा तो होना ही न है। एक एक रोटी भी लोगों को नहीं मिलेगी तो कहाँ से पेट ही नहीं भरेगा तो रहकर क्या करेंगे? तो अभी बगावत तो चि-, chirag paswan और upendra kushwaha ने कर दिया है, आने वाले दिन देखिए nitish kumar भी करेंगे और सहनी भी करेंगे, क्योंकि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। आप ढकोसलेबाजी करके और राम मंदिर और हिंदू मुस्लिम करके आप जितने ज़्यादा बेवकूफ़ लोगों को नहीं बना सकते हैं। अब लोगों ने एक नई रोज़गार की सोची है, बेरोज़गारी दूर करने की, क्योंकि आपकी जुमलेबाजी दस साल हो गई, दस साल में आपके लिए बताने के लिए कुछ नहीं है आपके पास कि आपने कितने लोगों को रोज़गार दिया, कितने लोगों को भोजन दिया, बेरोजगारी कितने लोगों को दूर की दूर हुई। आपने तो अस्सी करोड़ लोगों को बेरोजगार बना दिया मुफ्त राशन दे करके। तो tejashwi yadav ने एक नई लकीर खींची है, पाँच लाख लोगों को रोजगार दे करके केवल बिहार में। तो एक लोगों को एक उम्मीद की किरण जागी है कि ये रोजगार देने वाला, ये हमारे परिवार चलाने वाला है। और अब आप जंगल राज की बात कर रहे हैं, बीस साल पुराने जंगल राज की, प्रधानमंत्री होकर के। अरे प्रधानमंत्री हो गए, दस साल आप सत्ता में रहे, अपने बोलिए, आप सीना ठोक करके बोलते थे कि छप्पन इंच का सीना है, तो सीना ठोक करके बोलिए ना आप कि हाँ मैंने दस साल में बीस करोड़ लोगों को रोजगार दिया। तो आप क्या दिए? तो दस साल में अस्सी करोड़ लोगों को बेरोजगार बना दिया, जिसको कि घर बैठा करके आप बोल रहे हैं कि मैं पाँच किलो अनाज दे रहा हूँ। डूब मरना चाहिए भाई ऐसे देश में। भाई प्रधानमंत्री ऐसी बात करेंगे तो आप जंगल राज की बात करते हैं। अरे आप डेवलपमेंट की बात कीजिए, नौकरी की बात कीजिए, रोजगार की बात कीजिए, भ्रष्टाचार मुक्ति की बात कीजिए।
महंगाई दूर कीजिए, तब आपको लोग चाहेंगे। नहीं तो बोला जाता है ना कि मतलब आप जोड़ते रहिएगा, एक एक तिनका जोड़ते रहेगा, एक आंधी आएगा, सारा तिनका बिखर जाएगा आपका। तो जोड़ने से कुछ नहीं होने वाला है। जनता आक्रोशित है, नाराज़ है। आपके कारण, भाजपा के कारण nitish kumar को भी नुकसान होगा, जो उनके साथ जाएंगे उनका नुकसान होगा, आप जान लीजिए।
जी जी, तो भले ही बीजेपी छोटे छोटे दलों को जोड़कर या यूं कहें तिनका-तिनका जोड़कर एक बढ़िया आलीशान घर बनाना चाहती हो, लेकिन इसमें कामयाबी मिलेगी इसकी संभावना कम ही है, क्योंकि ये तमाम राजनीतिक दलों के नेता भी समझ रहे हैं कि बीजेपी को जनता जो है पसंद नहीं कर रही, उनके बड़बोलेपन को सभी जनता समझ चुकी है। और ये नेता तो कहते हैं कि लोगों का नब्ज समझते हैं, तो ये लोग आम लोगों का नब्ज समझ रहे हैं। भले ही अभी चले जाएं, लेकिन कहा जा रहा है कि जैसे ही चुनावों की, जैसे ही चुनाव की घोषणा होगी, सभी जो है भागेंगे और महागठबंधन का हाथ थामेंगे, क्योंकि जो है बीजेपी इनके मन मुताबिक इन्हें खाना नहीं खिला पाएगी, यानी कि सीट नहीं दे पाएगी। ऐसे में जो है भगदड़ मचना तय है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना बहुमूल्य विचार और सुझाव ज़रूर दें। धन्यवाद।